तो हेलो दोस्तों वेलकम टू हरोलेंड आज मैं आपके लिए एक स्लेशर थिलर और सस्पेंस से भरी मूवी लेकर आया हूँ जिसमें हम लोग देखेंगे कि एक लेडी अपने स्वार्थ को पूरा करनी के लिए किस अब तक जा सकती है तो आईए मूवी शुरू करते हैं वर्निंग वेलकम टू हरोलेंड अगर आप पहले बार इस चैनल पर रहा हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करके जरू हो जाना को देखकर रो रही थी तब ही वहाँ पर एक आदमी आता है जिससे देखकर कुलोई भ्योशे का नाटक करती है और तब ही वह आदमी उस लड़की को गसीते हुए एक रूम में लेकर चला जाता है और रूम का दर्वाजा नौक कर देता है कुलोई उस दर्वाजे को देखती है और उस दर्वाजे से लड़की के चिलाने और एक मशीन की आवाज आ रही होती है ओँट थोड़े देर के बार में उससे वो आवाज आनब मद हो जाती है तो समझ जाती है कि उस लड़की को मार दिया गया है फिर अगला सीन में हमें आदमी को दिखा जाता है जिसका नम एंडुयू था जो की काम की तलाच में अपना शेहर चोड़कर दूसरे शेहर में घुम रहा था वहाँ पर हमें पता चलता है कि एंड्रियू की एक बेटी भी है जिसका नम जोई था और वो एक चाइल्ड केर में होती है एंड्रियू अपने बेटी को वहाँ से वापस लाना चाता है लेकिन चाइल्ड केर सेंटर वाले उसको उसकी बेटी नहीं देते हैं क्योंकि एंट्रियू ने चाइल्ड केर सेंटरल वालों को रुपए नहीं दियते हैं क्योंकि जितने रुपए चाइल्ड केर इंस्टूट वालों ने उसकी बेटी के विलफेर में खरच की होते हैं उसका एक रुपए एंट्रियू ने चाइल्ड केर वालों को नहीं दियाता फिर हम देखते हैं कि एंड्रियू एक रोट के किनारे खड़ा होता है और वहाँ पर खड़े-खड़े उसको काफी देर हो जाती है जहाँ पर हम देखते हैं कि उसके उपर कोई नज़र रखे हुए है और कुछ टाइम के बाद में एंड्रियू अपने गर पर चला जाता है फिर हमें क्लोई दिखा जाती है और उसके पास में एक लड़की आती है जिसका नम एंजलीना था और वो उसके हाथों को खोल रही होती है और तब ही महाँ पर उसको दर्वाजा खुलने की आवाज आती है जिससे सुनके एंजलीना फिर सो रुख जाती है और फिर वो क्लोई के मुग की पट्टी खोल देती है तब ही महाँ के दर्वाजा खुलता है तो एंजलीना बेट से नीचे चुप जाती है और वो क्लोई को अपना चेहरा दूसरे ध्रफ करने के लिब बोलती है तब ही क्लोई देखती है कि वो आदमी उसी लड़की को गसीर तवे ले जा रहा था जिसे वो क्लोई के सामने से ले गया था और उसकी पूरी बाडिक पर ब्लड लगा वा था जिससे देखकर हम लोग ये अन्दाजर लगा सकते हैं कि वो killer कितना खतरनाक है और उस killer के जाने के बाद में एंजलीना क्लोई के हाथ खोल देती है और फिर क्लोई एंजलीना से पूछती है कि यहाँ पर यह सब क्या हो रहा है जिसके जवाब में एंजलीना बताती है कि है जो कि अपने साथ इतना सब कुछ होते हुए बर्दाश नहीं कर पा रही थी और एक बार फिर से वो भ्योश हो जाती है तब ही एंजलीना क्लोई को उठाकर दरवाजा के पास मिलाती है जहां पर वो killer दरवाजा के दूसरी तरफ से आ जाता है और यह देखकर वो दोनों अपने जान बचा कर वहाँ से बागते हुए दूसर रूम में चुप जाते हैं लेकिन वो killer उस रूम में आ जाता है और पहले एंजलीना को पकड़ के भार ले जाता है और थोड़ी देर के बाद में वो Chloe को पकड़ कर ले जाता है अब अगले सिन हम लोग Andrew को देखते हैं जो कि एक आदमे के लिए कुछ लकड़िया काट रहा था जिसके बदले में उसे कुछ रूपे मिलने वाले थे और यहां भी हम देखते हैं कि Andrew पर कोई आदम नज़र रखे हुए था जैसा हमें movie की starting में दिखाया गया था अपना काम फुरा करने के बाद में Andrew अपने घर प अफर करता है जिसा सुनके एंड्रियू जॉब के बारे में पॉल से information लेता है और पॉल उसको एक package पहुंचाने के काम देता है उसके जवाब में Andrew कहता है कि वह कोई delivery boy नहीं है तभी पॉल एंड्रियू को वह पारसल खोलने के लगता है एंड्रियू मना करता है और फिर प अधिम लगते हो और इसके बार में Andrew पॉल से सोचने के लिए थोड़ा time मांगता है जिस पर पॉल उससे time देता है और वो कहता है कि कुछ time के बाद में तुम्हें दोबारा call करूंगा फिर समय बीचता है और एंड्रियू के पास में पॉल का call आता है तो वो उससे job के लिए होता है जिस पर एंड्रियू जोब के लिए राजी हो जाता है क्योंकि उसे अपनी बेटी को child care center से free करवाना था फिर पॉल उसे कहता है कि तुम्हारे घर के बाद एक वासल रखा हुआ है जिसे तुम्हें एक address पर पहुचाना है और यह भी बताना है कि इस parcel का आदर payment हो च करती है और Almira को खूलती है जिसमें उसे एक लड़की का हाथ मिलता है और उसे देखकर वो काफी डर जाती है फिर वो उस रूम को सर्च करती है जहां पर उसे और भी बहुत सारी लड़किया ब्हुच दिखाई देती है और फिर वो रूम की एक विंडो के पास जाती है जो कि वो देखती है कि उन लड़कियों में से एक लड़की को खोश आ रहा है और इसे देखकर क्लोई उस लड़की के पास जाती है और उस लड़की का नाम एशली था क्लोई उसके मुझे पट्टी हटाती है और उससे शान्त होने को बोलती है लेकिन एशली शानत नहीं होती जिससे देखे कर वो डर जाती है और किलर को उसकी आवाज सुने ही न दे इसलिए वो उसके मुँपर दोबारा से पट्टी बांद देती है और एक बड़े से ड्रोर को दर्वाजे के समने रख देती है ताकि वो किलर अंदर नहीं आ पाए फिर वो एशली को उठा कर बेट प हो गया था और उसका पेर तोड़े टाइम के लिए प्रेलाइस्ट हो गया था और तभी मुआ पर किलर आ जाता है और दर्वाजे खोलने के कोशिश करता है यह देखकर एशली बूट डर जाती है और तभी क्लोई एक चोटी से टेबल उठा कर वेंटिलेशन के नीचे रख क्लोई उपर से उसका हाथ पकड़ लेती है और वो उसको उपर खीचने लगती है तभी महाँ पर वो किलर भी दर्वाजा खुलकर अंदर आ जाता है और यह सब देख लेता है फिर किलर नीचे से एशली के पेर पकड़कर उसको खीच लेता है और वो एशली को खीचकर मार दलता है और ये सारा सीन उपर से Chloe देख लेती है तब भी वो killer एक मुक्ली हतियार से ventilation से Chloe पर अटेक करता है क्योंकि उसे शकता कि उपर अभी भी कोई न कोई जिंदा है पहले attack में Chloe बच जाती है लेकिन दूसरी बार में Chloe के पेर पर वो हत्यार लग जाता है जिससे कि उसे बहुत दर्द होता है लेकिन वो अपने मुँपर हाथ रख लेती है जिससे कि वो आवज नहीं कर पाए फिर क्लोई एक होल से किलर को देखने की कोशिश करती है और तबी वो किलर एक हत्यार से क्लोई के शूलडर पर अटेक कर और उसे देखकर वो किलर को लगता है कि क्लोई की डेथ हो गई है और वो एशली की बॉड़ी को उठा कर वहाँ से ले जाता है अगले सीन में हम लोग यह देखने है कि एंड्रियू उस पेकेज को एड्रस पर पहुचा देता है और तब ही वहाँ पर दो चोर आते हैं और वो कर पुरी रात उन चोरों को ढूंडता है लेकिन उसे ढूंटे ढूंटे सुबह हो जाती है और उसे उन चोरों के बार में कुछ भी पता नहीं चल जिससे कि वो परेशान होकर पॉल को कॉल करता है और उसे बताता है कि उसे वह चोर नहीं मिले है फिर पॉल एंड्रियू को एक एडर्स बताता है और एक कहता है कि वो चोर यहाँ पर मिलेंगे जिसके बार में एंड्रियू उस एडर्स पर जाकर उन दोनों चोरों को जान से माड ढलता है और उस पेकेज को अपने साथ में लेकर वहाँ से चला जाता है इदर दूसरी सरफ हम लोग क्लोई को वेंटिलेशन से बार आतावे देख पात है और वो एक अलमीरा को खुलती है जिसमें और भी बहुत सारी लड़किया किन्या करके महाँ पर बंदी हुई थी क्लोई उन लड़कियों के मुँपर बंदी पट्टियों को खुलकर अपनी चोट पर बान लिती है और उसके बाद में वो उन पट्टियों को आपस में जोड़कर एक बड़ी सी रसी बना लिती है जिससे कि वो उस किलर के लिए एक्टर तयार करती है और इदर जो पॉल को पता चलता है कि एंड्यू ने उन चोरों को मार दिया है और उस पेकेज को ले लिया है तो वो उसके काम से बहुत कुछ होता है और उसे बताता है कि अगर तुम इसी तरीके से काम करते है तो एक दिन दूम बहुत बड़े आदमी बनोगे और यहाँ पर हम देखते है कि पॉल उसे अपनी बातों में फसा कर अपने गलत काम उससे करवा रहा है तब ही वो एंड्यू को एक केटर्स देता है और बताता है कि एक लेड़ी है जिसे तुमारे जिसे अफ़दर आदमी के जुरुत है जो कि तुमें उसके काम के बदले बहुत सारे पेसे दे सका उससे सुनने के बाद में वो उससे ड्रस पर पोच्छता है जहाँ पर उससे एक लेड़ी मिलती है जिसका नाम इलिजबेता और जब एंड्यू एलिजबेत को देखता है तो उसके कुपसूरती का रास पूचता है और उसके जवाब में एलिजबेत उससे बताती है कि वो जवान लड़कियों का खुन पीती है और उसी की वज़े से वो आज तक बुड़ी नहीं हुई है अब एंड्यू उससे पूचता है कि तुमें मुझे यहाँ पर किस काम के लिए बुलाया है तो एलिजबेत उससे बताती है कि तुमें मेरे लिए जवन लड़कियों का खुन निकालना है और उसके पदले में में तुमें बहुत सार पेसे दूँगी ये सुनकर एंड्यू थोड़ा सा डर जाता है और वो इस काम को करने के लिए मना कर जाता है और वहां से उठकर जाना लगता है तब ही एलिजबेत उसे रुकती है और उसे उसकी बेटी के बारे में बता और कहती है कि ये काम करके तुमें जो पैसे मिलेंगे उसे तुम अपनी बेटी को उस चैल्ड वेलफिर सेंटर से छुडा सकते हो फिर एंड्रू उससे पूछता है कि इतने सारी लड़कियों को वो कहां से लाती है जिसके जवाब में इलेजबेत कहती है कि वो खुबसूरत लड़कियों को किड्निप करती है और उनके बलड को मार्केट में सप्लाय करती है चुकि उसके जैसी और भी बहुत सारी लेड़ी है जो कि हमेशा जवाब और खुबसूरत दिखना चाती है और वो उन जवाब लड़कियों के बलड के बदले में उसे मूँ माँगे पेसे देने के लिए भी तयार होते है अगले सीन में हम क्लूई को एक दर्वाजे से बाहर आतावा दिखते है जहां पर उसको वो किल्वा खड़ावा दिखता है और जब किलर अंदर आता है तो क्लूई रसी के फंदे को अपने गले में फसा लिती है जिससे देखे कर किलर थोड़ी देर के लिए वही फुरुक जाता है और फिर किलर उसे मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ता है तब ही क्लूई के बना है वो ट्रैप उसके पेर में फस जाता है वो जैसे killer गिरने वाला होता है तो Chloe अपने गले का फंदा निकालकर killer के गले में डाल देती है और एक हत्यार से killer के हाथों पर अटेक कर जिससे की killer अपने हाथ हिला भी नहीं पाता है और तब Chloe कुछ लिल्कियों को बेट पर लिटा देती है जिससे की killer के गले की रसी और टाइट हो जाती है और फिर Chloe एक तरफ से रसी को खिचती है जिससे की उस killer को फांसी लगती है और killer महीं पर मारा जाता है अब सिंट्शिव्ट होता है जहां पर Elizabeth एंडू से पूछती है कि क्या वो इस काम को करके अपनी बेटी को आज़त करवाने के लिए रजी है और परिशान होकर एंडू उसे हाँ बोल देता है और यहां पर हमें पता चलता है कि वो killer जिससे Chloe ने मारा था वो भी Elizabeth के लिए काम प्या करता था और क्योंकि उसे Chloe ने मार दिया था तो अब एंडू को उस killer के जगा पर काम करना है और दूसरे सीन में हम लोग Chloe को देखते हैं जो कि killer को मार कर उसके मासके को हटा कर उसका फेस देखती है और फिर वो घर का दर्वाजा खोल कर मासे बाहर जाने लिए और इसी के साथ में यह movie यह पर end होती है तो दोस्तों आज के हमारी इस movie में हम लोगों ने देखा कि case है एक selfish lady किस प्रकार अपने आपको सुन्दर दिखाने के लिए और कभी बुला नहीं होने का अपना सपना पूरा करने के लिए न जाने कितने लड़कियों की life को बरबात कर देती तो जब movie स्टाट होगी तो आपको समझ नहीं आएगा कि आखिरकार movie में क्या चल रहा है और लड़कियों को यहाँ पर केट क्यों किया गया है और एंड्रु का इन सबसे क्या connection है लेकिन जैसे जैसा movie आगे बढ़ेगी तो आपको समझ में आने लगए कि आखिरकार इस movie में क्या चल रहा है और इन दोनों कहानिया एक एसे mode पर आकर रुकती है जहाँ पर आपको सब कुछ clear हो जाएगा और हमें उस killer से भी ज़्यादा कतरना के Elizabeth के बारे में पता लगेगा तो I hope दोस्तों वीडियो आपको ज़रू पसंद आयोगा वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक और हमाई चैनल को सब्स्रेब करके ज़रू जाना क्योंकि जल्दी आपके लिए और में इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाले हैं